Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे चॉकलेट मोदक जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक मोदक मैं यहाँ पे आपको काट के भी दिखा रही हूँ कि इसमें स्टफिंग कितना अच्छा दिख रहा है। इस मोदक को आप गणेश चतुर्थी पे गणपति बापा को प्रसाद के तौर पे चढ़ा सकते हैं। बनाने में ये मोदक एकदम आसान है और एकदम कम समय में बन जाते हैं। खास करके छोटे बच्चों को तो ये मोदक बहुत ही पसंद आएंगे। तो चलिए चॉकलेट मोदक बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम वन थर्ड कप जितना यानी कि ग्राम में 25 ग्राम जितना सूखे कोपरे का बूरा ऐड करेंगे। जो इस तरह से बारीक बूरा आता है हमें वही लेना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच यानी कि दो टेबलस्पून जितना काजू बादाम और पिस्ता का पाउडर। इसकी क्वांटिटी कम थी इसलिए तीनों को मैंने सिलबट्टे में ही कूट कर पाउडर कर लिया था। अब इसमें हम एक बड़े चम्मच जितना मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। इसे आप ज़रूर ऐड करें, इससे मोदक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क की रेसिपी मैंने पहले ही चैनल पे बताई हुई है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक भी दे दूंगी। अभी मैंने इसमें एक बड़े चम्मच जितना ही कंडेंस मिल्क ऐड किया है। मिक्स करने के बाद अगर ये मिक्सचर सूखा लगे तो हमें इसको और ऐड करना है। तो इसे अच्छे से हम मिक्स करके देख लेंगे। अभी भी ये मिक्सचर मुझे थोड़ा सूखा लग रहा है तो एक बड़े चम्मच जितना कंडेंस मिल्क मैंने और मिलाया है। हमारा जो मिक्सचर है वो अच्छे से बाइंड हो जाना चाहिए, बस उतना ही हमें इसमें कंडेंस मिल्क ऐड करना है। तो अब इससे ज़्यादा हमें कंडेंस मिल्क ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे हमने आटा गूंदा हो उसी तरह से ये बाइंड हो गया है। अब हम हाथों को तेल या घी लगाकर ग्रीस कर लेंगे और इस मिक्सचर में से हमें छोटी-छोटी गोलियां बनाकर तैयार कर लेनी है। गोली की साइज़ एकदम बड़ी ना हो, उसी बात का बस ध्यान रखें। तो इसी तरह से मैंने सारी गोली बनाकर तैयार कर ली है और इतने मिक्सचर में से टोटल सत्तारह से अठारह गोली बनी है। अब मैंने गैस पे एक सॉस पैन में थोड़ा सा पानी गर्म करने रख दिया था। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसके ऊपर एक माइक्रोवेव सेफ बाउल रखेंगे और इस पे हम 100 ग्राम जितनी मिल्क चॉकलेट ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने मोर्डे ब्रांड की मिल्क चॉकलेट को छोटे टुकड़ों में काट कर ऐड की है ताकि वो जल्दी से मेल्ट हो जाए। और गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे स्लो ही रखी है। कंटिन्यूस इसे हम चलाते जाएंगे तो हमारी जो चॉकलेट है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमारी चॉकलेट थोड़ी मेल्ट हो गई है, तो गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे क्योंकि नीचे हमारा पानी गर्म ही है तो इसे हिलाते रहेंगे तो बाकी की चॉकलेट भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। जो चॉकलेट के चंक्स दिख रहे हैं वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे। अब मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक का मोदक मोल्ड लिया है जो इस तरह से आपको मार्केट में बीस रुपये में आराम से मिल जाएगा। अब इसमें हमने जो चॉकलेट मेल्ट की थी वो हम आधे चम्मच जितनी हर एक मोल्ड में फिल कर देंगे। बहुत ज़्यादा चॉकलेट ऐड ना करें और पूरे मोल्ड में मैं इसी तरह से चॉकलेट भर दूंगी। यहाँ पे मैंने मिल्क चॉकलेट ली है, आप चाहे तो डार्क चॉकलेट भी ले सकते हैं, लेकिन उसका टेस्ट थोड़ा बीटर होता है। अब जो हमने स्टफिंग का बॉल बनाया था वो हम इस तरह से सेंटर में हर एक मोल्ड में रख देंगे।
और इस तरह से स्टफिंग की गोली रखने के बाद हमें फिर से इसे चॉकलेट भर के कवर कर लेना है। तो पूरे मोल्ड को मैं यहाँ पे इसी तरह से चॉकलेट भर के रेडी कर लूँगी। चॉकलेट जो हो वो रूम टेम्परेचर की हो, उस बात का खास ध्यान रखें, वरना वो अच्छे से मेल्ट नहीं होगी। अब मोल्ड की साइड पे जो चॉकलेट लगी हुई हो, इसे हम इस तरह छोटा सा टिश्यू पेपर लेकर या फिर कपड़े की मदद से पोंछ लेंगे और इस मोल्ड को हमें 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देना है सेट होने के लिए। टोटल 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि हमारे मोदक अच्छे से सेट हो गए हैं। तो अब हम मोल्ड को इस तरह उल्टा करेंगे और इसे बाहर निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारे चॉकलेट मोदक जो है वो बाहर निकल रहे हैं। और इसका शेप भी देखिए बहुत ही अच्छा आया है, बिल्कुल बाज़ार में जैसे चॉकलेट मोदक मिलते हैं उसी तरह से ये तैयार हुए हैं। तो बाकी के सारे मोदक हम इसी तरह से निकाल कर प्लेट में रख देंगे। जो बाकी बची गोलियाँ हैं उसी में से आपको इसी तरह से मोदक बना लेने हैं। 100 ग्राम चॉकलेट को फिर से मेल्ट करके सेम प्रोसेस से आप बाकी के मोदक भी बना सकते हैं। और अब आप यहाँ पे देखिए कि जो मोदक है वो अच्छे से प्लेट में बैठ नहीं रहे हैं। तो एक चाकू की मदद से पीछे से जो एक्सेस पार्ट है उसे हम काट लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें काटने की ज़रूरत नहीं है, बस ये प्लेट में अच्छे से बैठ जाने चाहिए, हिलने नहीं चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा हम सारे मोदक में से काट लेंगे पीछे से। और इसकी जो साइड है वहाँ पर भी हम इस तरह से एक्सेस चॉकलेट हो उसे काट कर इसे इवन कर लेंगे। एकदम अच्छे से हमें मोदक को फिनिशिंग दे देना है। फ्रेंड्स, हमारे चॉकलेट मोदक बनके तैयार है। इस गणेश चतुर्थी पे आप भी ये मोदक ज़रूर से बनाइएगा। और अगर आपको गुड़ वाले चूरमा के लड्डू और चीनी वाले चूरमा के लड्डू की रेसिपी देखनी हो तो दोनों की लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.